स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो camera Tuesday में। आज हम लोग बात करेंगे Lens mount के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले लेंस के बारे में ये समझना बेहद ज़रूरी होता है कि यही आपका मेन इन्वेस्टमेंट होता है। आप अगर महंगा camera भी ले लेते हैं, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अभी एक पॉपुलर camera है Sony A seven S mark three, इस कैमरे का दाम है 3,50,000 के आसपास। तो अब आपको लग रहा है camera बहुत बड़ा है, लेंस उतना बड़ा नहीं है। बात ये होता है कि लेंस आप बहुत सारे खरीदेंगे, मतलब एकदम स्टार्टर से स्टार्टर भी गाड़ी खोलता है एक ही लेंस है, लेकिन देखते देखते 3 5 6 लेंस आराम से अपना समझ के जमा हो जाता है। तब आपका मेन इन्वेस्टमेंट पता चलता है कि लेंस में होता है। दूसरा, लेंस बहुत महंगी चीज़ होते हैं, मतलब बम बम होता है। ये काफ़ी लोग जो मतलब Photography में एज ए हॉबी के तौर पे घुसते हैं उनको नहीं पता रहता है। फोटोग्राफर बता देंगे उनका camera का बॉडी चोरी हो गया कोई टेंशन नहीं, लेंस चोरी हो गया हार्ट अटैक आ जाएगा। तो एग्जाम्पल के तौर पे एक लेंस है जो काफ़ी अच्छा लेंस है और हर कोई इस्तेमाल करना चाहता है और काफ़ी वर्सटाइल होता है, यानी कि इससे आप काफ़ी सारे काम काफ़ी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। वो है seventy two two hundred F two point eight. इसे होली ट्रिनिटी लेंस का कहा जाता है किंग। तो मतलब सोचिए ये लेंस है आपके पास तो आप काफ़ी काम काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं। तो ये लेंस आप चाहोगे कि ठीक है खरीद लेते हैं, अगर मेरे को एक ही लेंस लेना है जो काफ़ी बम बम काम कर सके तो इससे बेटर तो ऑप्शन ही नहीं है। बड़ा है, भारी है, लेकिन एटलीस्ट आपको कभी ये नहीं हो कि अरे बात बात के लिए लेंस चेंज करो, काफ़ी अच्छा लेंस है। तो इसका चलिए सोनी में दाम देखते हैं, 2.3 लैक्स है। चलिए कैनन में दाम देखते हैं, 2.1 लैक्स। चलिए नाइकॉन में दाम देखते हैं, 2 लैक्स। अब आप बोलेंगे अच्छा ये सब छोड़ो, टैमरॉन या सिग्मा उमा का लेते हैं। टैमरॉन का दाम जो कि चीप है, अफोर्डेबल है, उसका दाम है 90,000 से ऊपर। तो समझ लीजिए लेंस बहुत महंगा होता है, इसीलिए सावधानी बरतना बहुत ज़रूरी है कि लोग मतलब ये camera पसंद आ रहा है, उसका लेंस का दाम देखे नहीं, खरीद लेने के बाद ले हम लेंस से नहीं अफोर्ड कर सकते। इसीलिए लेंस पे ध्यान देना बेहद ज़रूरी होती है। और अगर आप इंटरचेंजेबल लेंस camera लेके लेंस नहीं ले रहे हैं, अलग अलग अपना सेट नहीं बना रहे, टूल किट नहीं बना रहे, इंटरचेंजेबल लेंस लेने का फ़ायदा क्या हुआ? क्योंकि समझिए हर किसी का अलग ज़रूरत होता है। जैसे किसी को ज़रूरत है कि यार मैं एकदम टाइट हेडशॉट खूब लेता हूँ, वो लोग सेवेंटी टू टू हंड्रेड लेंगे। कुछ लोग यार मैं लैंडस्केप खूब सारा वाइट शॉट करता हूँ तो वो ट्वेंटी फोर टू सेवेंटी लेंगे। तो इसीलिए समझिए कि हम लोग इंटरचेंजेबल लेंस ऐसा नहीं बस खरीदने के लिए खरीदा जाता, वो खरीदने का कारण होता है कि आपका मतलब ज़रूरत को वो अच्छे से पूरा कर सके। मतलब समझिए ना कि जूता आता अलग अलग नंबर का, छः नंबर का, सात नंबर का, आठ नंबर का, नौ नंबर का, लेकिन आप वही पहनोगे ना जो आपको सूट करता है। इसीलिए इंटरचेंजेबल लेंस के पीछे इतने जाते हैं। और कंपनी के नज़र से देखें तो कंपनी का मेन प्रॉफिट लेंस से आता है। ऐसा क्यों? क्योंकि camera जैसे मान लीजिए आपको एक बेचा गया, जैसे कैनन ने मुझे एक camera बेचा जिसे हम कहते हैं कैनन एट हंड्रेड टी, वो मेरे पास है, तो उसमें लेंस कितना है? लेंस तो दो हो गए, मतलब एक लेंस मैंने सिग्मा खरीद लिया थोड़ा बाईपास करके, लेकिन दूसरा तो कैनन का लिया। और मान लीजिए अगर इस सिस्टम में मैं खुश रहता और थोड़ा और जाके आगे जाने का सोचता तो ऑब्वियसली और सारे लेंसेज भी लेता। तो हिसाब ये समझिए कंपनी का यही होगा कि एक बॉडी बेचा और खूब सारे लेंसेज बेचते हैं, तो उनका मेन प्रॉफिट लेंस से आता है। और ये इंटर कंपैटिबल एकदम नहीं होता है, ये गलती ना करें ये सोच के आ, मतलब कुछ लोग नौसिखिए लोग फंस जाते हैं इस बात में, और कंपनी चाहती भी कि आप फंस जाओ, क्योंकि अगर एक बार ले लिए बिना सोचे समझे आप लटक जाएंगे। जैसे बहुत लोग का हुआ कि उनको मान लीजिए वीडियो वर्क करना था, नाइकॉन का कलर बहुत पसंद आया, ले लिया नाइकॉन का सिस्टम, बाद में उनको समझ में आया कि अरे यार इसमें मतलब बाकी सारा फंक्शन फेल हो जा रहा है, ऑटो फोकस नहीं ठीक से कर रहा या जो भी मतलब अलग अलग दिक्कत हो रहा है, चलो दूसरे में चलते हैं, तब पता चला ले लेंस में तो एक्सपेंडिचर कर दिया, अब उसका क्या करें। तो इसी कारण से इंटरकम्पैटिबल ना होने के चलते बहुत ध्यान से सावधानी बरतना पड़ता है। और इसी के कारण जो लोग कहते हैं सिस्टम में लॉक हो गया, वो हो क्या रहा है, उसका यही मतलब आप बैटरी खरीद सकते हो, उतना नहीं चुभेगा। एक लेंस के दाम में आप आराम से बैटरी, फ्लैश ये सब खरीद सकते हैं, लेकिन चार पांच लेंस अगर आपको इधर से उधर करना पड़ा, एक से इधर जाने में आप लटक जाइएगा। लेंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब बात करते हैं स्पेक्स, और मैं यहाँ पे स्पेक्स आप लोगों को इसलिए समझाना चाहूँगा ताकि आप लोग पूछो नहीं मुझसे कि ये क्या होगा कि नहीं होगा, ताकि आपको खुद की अंडरस्टैंडिंग हो। मेरा काम है आपको मछली नहीं देना, मेरा काम है आपको मछली पकड़ना सिखाना है। तो यहाँ पे ये समझिए कि लेंस का सबसे पहला बात होता है प्रोजेक्शन एरिया, वो कितने बड़े एरिया में प्रोजेक्ट कर रहा है। जैसे ये दुनिया का फोटो लिया, फोटॉन्स लिए, उसको फोकस किया, वो फोकस करके कितने बड़े एरिया में वो फोकस को प्रिंट कर रहा है एक तौर पर समझ लीजिए। तो सबसे छोटे में आता है माइक्रो फोर थर्ड मीडियम, ये मतलब ये स्टार्ट हो गया आपका पैनासोनिक में, ओलंपस में, ये सब में आपको मिल जाएगा। बहुत सारे सिक्योरिटी camera भी रहते हैं। तो माइक्रो फोर थर्ड यहाँ से कड़ी खुलती है, ये काफ़ी छोटा होता है, मतलब 17 मिलीमीटर बाय 13 मिलीमीटर का इसका प्रोजेक्शन एरिया होता है। तो इससे थोड़ा ऊपर आते हैं जो आप लोग में से काफ़ी लोग इस्तेमाल कर चुके होंगे, A P S C camera, जैसे कि Nikon D thirty one hundred हो जाए, चाहे फूजी हो जाए, चाहे आपका कैनन एट हंड्रेड डी हो जाए, ये सब जनरली ए पी एस सी आता है। तो ए पी एस सी के ऊपर आते हैं, ए पी एस सी में आपको सरफेस एरिया मिल रहा है 23 मिलीमीटर बाय 15 मिलीमीटर। अब इससे ऊपर आते हैं यानी दादाजी, जो आप लोग एक्चुअल फिल्म रोल देखते थे, खोल के अगर फिल्म देखे होंगे पुराने टाइम का आपके पास रखा होगा, तो उतना बड़ा एरिया, उसी को हम लोग फुल फ्रेम कहते हैं, वो होता है 36 मिलीमीटर बाय 24 मिलीमीटर। और आपको 35 लोग इसको क्या बोलते हैं, बात समझिए कि थोड़ा सा कम बेसी हमेशा होता है, और 35 इसलिए रखा जाता है कि साइड के पिक्सल्स को डार्क पिक्सल्स के तौर पर ट्रीट किया जाता है, वो उसका पिक्सल से सिर्फ नॉइज़ डेटा निकाल के सेंसर, अ, इमेज में नॉइज़ रिडक्शन करता है। और वो सेंसर लेवल पर करता है तो काफ़ी एक्यूरेट रहता है, क्योंकि गर्मी से सेंसर, अ, ज़्यादा नॉइज़ करने लगता है, अगर वो आपको पता नहीं चले तो इमेज अच्छा नहीं आएगा, तो इसीलिए थोड़ा सा सेंसर बड़ा रहता है लेकिन, अ, प्रोजेक्शन एरिया उतना नहीं रहता। अब ये तो हो गया सिर्फ कितने बड़े, मतलब कितना बड़ा गोला बना रहा है। लेंस गोल होता है तो वो प्रोजेक्शन हमेशा गोल करता है, तो कितना बड़ा वो गोला बना रहा है, ये आपको समझ में आ गया प्रोजेक्शन एरिया से। अब दूसरा आता है फ्लैंज डिस्टेंस, वो ये प्रोजेक्शन जो कर रहा है कितना दूर कर रहा है। लेंस का मतलब आप पकड़िए हाथ में, उससे पीछे कितना दूर पे वो फेंक रहा है, मतलब एक, एक, एक इंच फेंक रहा है, 2 इंच फेंक रहा है, 5 इंच फेंक रहा है, कितना दूर फेंक रहा है। तो वही फ्लैंज डिस्टेंस। फ्लैंज डिस्टेंस में दो ही लॉजिक होता है। पहला लॉजिक है आपका डी एस एल आर वाला लॉजिक, जिसमें हम लोग मिरर बॉक्स होता है, एक कांच होता है जो ऊपर लाइट रिफ्लेक्ट करता है, व्यू फाइंडर में डालता है, व्यू फाइंडर से आपको दिखता है। ये मिरर बॉक्स जो है हटा दिया गया, इसी को हम लोग मिररलेस कहते हैं। तो मिररलेस में वो फ्लैंज डिस्टेंस कम हो गया। तो पहले ये किया जाता कि लेंस के पीछे एक अडाप्टर लगा के ऐसा कर दो। अब जो नेटिव मिररलेस लेंस लग रहा है उसमें वो फ्लैंज डिस्टेंस है ही नहीं। जैसे कि नाइकॉन के एफ सीरीज बहुत ही कम फ्लैंज डिस्टेंस, वो ऑलमोस्ट छुआ दे रहे हैं, मतलब लेंस का, अ, फाइनल एलिमेंट, मतलब जो आखिरी एलिमेंट है वो सेंसर को ऑलमोस्ट टच कर ले रहा है।
तो ये दो कोर फैक्टर्स होते हैं हर लेंस में, कहीं पे भी किसी भी कंपनी का किसी भी ब्रांड का ये दो कोर फैक्टर रहेगा ही कि कितना बड़ा वो प्रोजेक्शन कर रहा है, कितनी दूर वो फेंक रहा है। तो ये बात समझना बहुत ज़रूरी होता है। और हर चीज़ का हर मिलीमीटर रेटिंग सब ये सब जितने भी किए गए हैं सबको स्टैंडर्डाइज किया गया है फुल फ्रेम 35 मिलीमीटर। ऐसा क्यों? 35 मिलीमीटर नेगेटिव जो आप देखते हैं वो लगभग 100 साल से चल रहा है, उससे भी ज़्यादा चल रहा है। तो समझ लीजिए कि सब चीज़ पूरी दुनिया उसके हिसाब से चल रही है। तो यहाँ पे ये समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए नंबर क्रॉप में आपको लिख के नहीं दिया जाएगा। जैसे कि मान लीजिए आपको ए पी एस सी का कोई लेंस ले लेते हैं, उसमें क्रॉप फैक्टर मल्टीप्लाई करके नहीं दिया जाएगा क्योंकि वो स्टैंडर्डाइज है 35, क्रॉप फैक्टर आपको करना है। तो ये समझना बेहद ज़रूरी होता है। हर चीज़ 35 मिलीमीटर के लिए किया जाता है। और इसमें अब बात करते हैं लेंस पर technology बहुत आने लगी। तो पहले आता था आ, ये मैकेनिकल सिस्टम, जैसे कि अगर आप नाइकॉन का कोई लेंस लेंगे उसको देखेंगे पीछे एक तो लीवर है, आप लीवर घुमाएंगे आपको देखिए एपर्चर चेंज हो रहा है। आपको कैनन में ऐसा कोई लीवर नहीं दिखेगा। बहुत पुराने देखेंगे तो वहाँ देखेगा तो गोल सा मतलब दांत वाला एक गियर निकला हुआ है, उसको घुमाएंगे तो लेंस का फोकस चेंज हो जाएगा। ये होता है मैकेनिकल ड्राइविंग, जो कि नाइनटीन सेवेंटी सब में बहुत पहले से इस्तेमाल हो रहा था। नाइकॉन जिस टाइम दुनिया में दादा था, मतलब सबसे टॉप प्लेस पे था, उस टाइम कैनन ने एक रिस्क लिया कि एक काम करते हैं मोटर को हम घुसा देते हैं लेंस के अंदर, तो उससे ये फ़ायदा होगा कि सही जगह पे लेंस लगा पाएंगे, मतलब जहाँ पे हमको यहाँ पे मूव करने से कम मूवमेंट में ज़्यादा फोकस मिल रहा है वहाँ पे रखेंगे, और प्लस लेंस के हिसाब से मोटर डालेंगे, बड़ा लेंस के लिए बड़ा मोटर, छोटा मोटर के लिए ये मतलब छोटे लेंस के लिए छोटा। तो ये कैनन ने रिस्क लिया था और इसके बाद वो नाइकॉन से आगे निकल गया। तो अभी आपको जितने भी लेंस मार्केट में मिलते हैं और जितने भी करंट जनरेशन है वो शुद्ध 100% ड्राइव बाय वायर होता है। सिर्फ नाइकॉन का डी एस एल आर का अभी अगर आपको लेंस है उसमें आपको एक तो लीवर दिखेगा जो कि नाइकॉन जेड सीरीज़ में हटा दिया गया है। अब बात यह समझिए कि ये इस पर मैकेनिकल चाहिए, तो इसीलिए कई बार आपको बोला ना कि नाइकॉन का लेंस का अडाप्टर क्यों नहीं आता होता, क्योंकि वो मैकेनिकल है। तो मतलब जो भी उसके लिए अडाप्टर बनाएगा उसको एक ऐसा सिस्टम लगाना पड़ेगा कि भैया ये लीवर है, लीवर को फिजिकली करो। इलेक्ट्रिकली आप आराम से चेंज बात कर सकते हैं, मतलब आपका camera से सिग्नल आ रहा है, लेंस पर सिग्नल भेजना है, छेड़खानी करना है, माइक्रो प्रोसेसर आराम से संभाल लेगा। अब वहीं पर बोलिए कि उसमें डेट सिग्नल आ रहा है, उससे आप एक मोटर चलाओ, उस मोटर से आप लीवर करो, भाई उतना पावर ड्रॉ होता ही नहीं है सब पिन में। तो ये एक बहुत बड़ा फजीहत है, इसीलिए आपको नाइकॉन के उतने अडाप्टर्स नहीं मिलेंगे जितना कैनन के मिलेंगे। कैनन क्योंकि ड्राइव बाय वायर बहुत पहले कूद चुका था कि शुद्ध 100% ड्राइव बाय वायर चलेगा। तो ये एकदम फंडामेंटल, ये सब फिजिक्स के लेवल की बात कर रहे हैं, ये चेंज नहीं होता, कोई फर्क नहीं पड़ता कौन सा लेंस है, किस कंपनी के लिए, सिनेमा का लेंस है, टीवी का लेंस है कि आपका camera का लेंस है, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सब कोर प्रिंसिपल है, ये समझ लीजिए, बम रहिएगा। फिर आपको दो चीज़ सुनने को मिलता है, जूम लेंस और प्राइम लेंस। जूम लेंस का सीधा मतलब नहीं होता कि दूर का दिखा रहा है, वो उसका जूम मतलब नहीं होता। जूम मतलब होता है कि एम एम रेटिंग जो है, यानी फील्ड ऑफ व्यू आप चेंज करते हैं, यानी वाइड एंगल इतना बड़ा एरिया दिखा रहा है, टेलीफोटो इतना बड़ा एरिया है, मतलब ऐसा समझिए इतना अंदर में हमको दिखा रहा है तो टेलीफोटो है, इतना दिखा रहा है थोड़ा सा वाइड हो गया, अल्ट्रा वाइड में इतना बड़ा एरिया दिखा रहा है।
तो वैसे जूम का ये गलती मत करें तो, क्योंकि कई बार लोगों को लगता है यार अल्ट्रा वाइड को जूम क्यों बोल रहे हैं। अल्ट्रा वाइड जूम का मतलब हो गया जैसे मान लीजिए एटीन टू थर्टी फाइव हो गया तो वो अल्ट्रा वाइड जूम लेंस होएगा। जूम का बस मतलब होता है एम एम चेंज होगा। तो ये हो गया पहला। और जनरली स्टार्टिंग स्टार्टिंग टाइम में यानी अर्ली 2000 के आसपास लोग जूम से दूर रहना चाहते थे क्योंकि जूम की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती थी। मतलब जो मिरर्स होते थे ग्राउंडिंग की जाती थी उतनी बम बम नहीं होती थी, तो खूब सारा फ्रिंजिंग होता था, क्रोमेटिक एबरेशंस होते थे और प्लस डिस्टॉर्शन बहुत बम बम आता था। लेकिन आजकल के करंट जनरेशन में कंप्यूटर मॉडलिंग से जब लेंस बनाने लगे तब ये सब समस्या सॉल्व हो गया। तो अब जूम लेंसेज जो है प्राइम लेंस जितनी क्वालिटी देती है। और प्राइम लेंस का खरीदने का दुकान होता है, प्राइम लेंस एक एम एम के लिए बनाया गया तो उसमें डिस्टॉर्शन नहीं होता है, क्रोमेटिक एबरेशन नहीं, मतलब अच्छे से बनाई गई कंपनी का बात कर रहा हूँ, कोई आप दिखा दो यार ये सस्ता वाला मेरा टट्टी है तो बात अलग है, लेकिन जनरली कंपनी अच्छे से बना सकती है ऐसा आपको प्राइम लेंस। तो कई बार स्पोर्ट्स फोटोग्राफर बम प्राइम लेंस लेते हैं जो कि 600 मिलीमीटर का प्राइम लेंस है। मतलब उतना बड़ा प्राइम लेंस क्यों लिया? बात यह जैसे मैंने क्रिकेट फील्ड में है और वहाँ पे आपका प्राइम लेंस होने से सब चीज़ फिक्स होता है, डिस्टॉर्शन नहीं आएगा। दूसरा ऑटो फोकस बम बम करेगा। तीसरा आपका एपर्चर बड़ा हो सकता है। तो ये सब कारण से कई बार स्पोर्ट्स फोटोग्राफर को जूम लेंस की जगह पे प्राइम लेंस लेंगे, लेकिन उसका बहुत महंगा था, करीब साढ़े छः लाख का एक लेंस आएगा, सस्ता वाला बारह बारह लाख तक का भी जाता है। तो ये समझ लीजिए कि ये प्राइम लेंस हो गया और जूम लेंसेस हो गए। अब आपको लेंस में तीन चीज़ होता है कंट्रोल करने के लिए। नॉर्मल जूम लेंस का पहला जूम लेंस में तो जूम मिलेगा, वो प्राइम में आपको नहीं मिलेगा। दूसरा होता है फोकस, आप फोकस कैसे करो, और फोकस भी ड्राइव बाय वायर हो सकता है या मैकेनिकल हो सकता है। और ये समझना ज़रूरी है कि ये ड्राइव बाय वायर और मैकेनिकल इंडिपेंडेंट होता है। जैसे कि पुराने camera में अगर आप लेते हैं, जैसे कैनन का कोई ले लेते हैं जो डी एस एल आर में लगता है, उसमें पूरी तरह से ड्राइव बाय वायर होने के बावजूद भी मैकेनिकल ऑटो फोकस होगा, यानी कि आपको एक लीवर टुक करते हैं तो वो सीधे मोटर को कनेक्ट, ये डिस्कनेक्ट करके लीवर कनेक्ट कर देता है लेंस का हुड से, मतलब ये जो उसमें गियर रहता है उसको आप घुमाएंगे तब आपका लेंस बाहर आगे पीछे होगा। तो ये फोकस आपका मैकेनिकल है। आजकल वाले लेंस में ये हटा दिया गया है, ये फोकस अब आप आराम से घुमाते रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता, जब तक camera चालू नहीं है वो काम नहीं करेगा। तो काफ़ी लोगों को पसंद आता है क्योंकि उसमें काफ़ी सारी सेटिंग्स, स्पीड बढ़ जाता है। साइड इफेक्ट ये होता है कि अगर आपका मतलब ऑटो फोकस एल्गोरिदम नहीं ठीक से काम कर रहा है तो उसको घुमाने में बहुत फजीहत आता है। और उसमें पता नहीं किसी इंजीनियर को ये आइडिया है कि एक काम करो उसमें एक्सेलरेशन डाल दो। जनरली मैनुअल फोकस के लिए लोग एकदम प्रिसाइज चाहते हैं कि भैया मैंने 45 डिग्री घुमाया, वो 10 मीटर आगे फोकस किया, वो हमेशा होना चाहिए। अभी है कि आप फटाक से घुमा दिए वो 20 मीटर कर देगा, धीरे धीरे घुमाए तो 2 ही मीटर करेगा, लेकिन ये क्या हो गया। तो इसीलिए काफ़ी लोग नहीं पसंद करते। आपको कई बार लेना जो लोग प्रोफेशनल बहुत ऊपर रहते हैं वो बोलते हैं नहीं भैया हमको वो drive by wire auto focus नहीं चाहिए, वो उसी कारण है कि आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। अब लोग समझ रहे हैं कि सॉफ्टवेयर में दिखा दिया जाता है कि वन बाय वन रेशियो दे देते हैं, बट समझ लीजिए कि एक फजीयत वो भी। फिर एपर्चर, ये मतलब नेगेटिव के टाइम में ये एकदम ज़रूरी था। तो हर मतलब, अ, मतलब फिल्म के एस एल आर जितने आते थे सब में आपको एपर्चर का दिखेगा। जो पुराने लेंस में कुट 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 करते थे ये एपर्चर मिलता था, अब हटा दिया गया है। तो अब जाके आपको भले ही हो सकता है कि इलेक्ट्रॉनिकली एक, अ, रिंग है, वो रिंग में आप सेटिंग डाल सकते हो कि I S O change करो या एपर्चर चेंज करो। तो यही तीन चीज़ मिलता है। और आप सिनेमा में जाएंगे ये तीनों चीज़ आपको मैनुअली बाहर से कंट्रोल करने का मिलेगा। तो ये सब स्पेक हो गया फिजिक्स लेवल पे, ये चेंज नहीं होता है, ये लॉजिक हर चीज़ में सेम रहेगा।
अब बात करते हैं समस्या क्या आता है जो आप और हमें झेलना पड़ता है। पहला यह है कि आप बड़ा लेंस को छोटे सेंसर में आराम से लगाएं। अगर आपका प्रोजेक्शन एरिया बड़ा है तो उसे छोटे एरिया निकालने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन छोटे को बड़ा नहीं किया जा सकता। ये बात एकदम सीधा सीधा समझ लीजिए। तो आप एक फुल फ्रेम लेंस लेते हैं, क्या उसे आप फुल फ्रेम में लगा सकते हैं? बम्बा। क्या उसे आप ए पी एस सी में लगाते हैं? आराम से। क्या उसे आप माइक्रो फोर थर्ड में लगा सकते हैं? कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्या इसका उल्टा कर सकते हैं कि माइक्रो फोर थर्ड का लेंस फुल फ्रेम में लगाइए? ऐसा नहीं होगा। ये समझिए, एकदम अच्छे से दिमाग में डालिए कि ऊपर से नीचे आ सकते हैं, नीचे से ऊपर नहीं जा सकते। आपको भले ऐसा मिल सकता है कि कैनन के आ, मतलब ए ई पी ये बोल रहा हूँ, ए पी एस सी का लेंस आप फुल फ्रेम लगाएं, camera चालू भी होगा, camera काम भी करेगा, camera फोटो भी खींचेगा। बस ये होगा कि camera खुद ब खुद डिटेक्ट करेगा कि भैया ए पी एस सी लेंस पोत दिया गया है हमारे पे, वो क्रॉप कर देता है अपना सेंसर को। सेंसर में मान लीजिए आपका थर्टी सिक्स मेगा पिक्सल का है तो सेंटर का वो ट्वेंटी फोर मेगा पिक्सल का ही फोटो आपको देगा। तो ऐसा आप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप अभी नया फुल फ्रेम का बॉडी खरीदना चाह रहे हैं और आपके पास नहीं है उतना पैसा कि लेंस ले सकें, आप ऐसा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपका क्रॉप हो जाएगा, रेजोल्यूशन घट जाएगा, तो ध्यान दें उसके बारे में। फिर माइक्रो फोर थर्ड में भी वही होगा कि आप, आप माइक्रो फोर थर्ड तो आप लगा ही नहीं सकते, माइक्रो फोर थर्ड वालों के पास ऐसा ऑप्शन ही नहीं कि उनका फुल फ्रेम आता हो, तो वो तो ऑप्शन नहीं है। तो ये समझिए कि आप हमेशा बड़े को छोटे में पोत सकते हैं, छोटे को बड़ा में नहीं किया जा सकता। छोटे को बड़ा में करेंगे सीधा क्रॉप कर डालेगा। तो ये हो गया। दूसरा, आप जो भी अडाप्टर सोचते हैं, कुछ भी अडाप्टर हो, चाहे वो नाइकॉन का हो, चाहे कैनन का हो, चाहे फूजी के लिए अडाप्टर हो, अडाप्टर को कहीं लगाना पड़ेगा। तो ये जगह कहाँ है जहाँ आप लगा रहे हैं, ये है फ्लैंज डिस्टेंस। इसीलिए आप डी एस एल आर का लेंस मिररलेस में लगा सकते हैं, लेकिन मिररलेस का लेंस आप डी एस एल आर में नहीं लगा सकते। जैसे कि कैनन अभी तक टेन एक्स का फुल फ्रेम लेंस नहीं निकाला था, अभी पहली बार आर सीरीज़ के लिए निकाल रहा है, जैसे कि Canon twenty four to two hundred and forty. अब आपको ये लेंस बहुत पसंद आता है और दाम भी बहुत ज़्यादा नहीं है, सत्तर हज़ार के साथ फुल फ्रेम लेंस के हिसाब से वो बहुत सस्ता है। तो आप बोलोगे यार ये टेन एक्स का लेंस है, मैं लगा के बम बम हो जाना चाहता हूँ। आप बोले यार मेरे डी एस एल आर में लगेगा नहीं, दोनों कैनन का होगा तब भी नहीं लगेगा, क्योंकि फ्लैंज डिस्टेंस बहुत कम है। मिररलेस के जितने लेंसेज बनाए जाते हैं वो ऐसे बनाए जाते हैं कि ऑलमोस्ट सेंसर पे छू रहे हैं, तो आप अडाप्टर लगाओगे तो लगाओगे कहाँ। तो इसीलिए डी एस एल आर का देखेंगे, डी एस एल आर में वो मिरर बॉक्स जो था उसके लिए लेंस ऐसे बनाए जाते हैं भैया तुम दूर प्रोजेक्ट करो, एटलीस्ट टू मतलब टू इंच तक दूर प्रोजेक्ट करो, तो वो इंच का आपको जो जगह बच जा रहा है उस इंच के अंदर आप अडाप्टर डाल रहे हो। कैनन का जैसे आर एफ का अगर देखेंगे, आर एफ टू ये ई एफ अडाप्टर जो देखेंगे वो उतना मोटा चीज़ जा कहाँ रहा है, वो जा रहा है लेंस का फ्लैंज डिस्टेंस के बीच में, इसीलिए आपका फोकस मेंटेन रहेगा, इसीलिए आपका सारा काम करेगा ये करना। इसी कारण से आप मिररलेस को डी एस एल आर में नहीं लगा सकते, लेकिन डी एस एल आर का लेंस आराम से अपना समझ के आप लगा सकते हैं। तो इसका फ़ायदा ये भी होता है कि जैसे कैनन का ई एफ लेंस मार्केट में खूब है, तो बहुत सारे अडाप्टर स्पीड बूस्टर्स आपको मिलेंगे कि फूजी में आप उसको लगा दो। क्यों? क्योंकि फूजी मिररलेस है तो उसको उतना फ्लैंज डिस्टेंस की ज़रूरत नहीं है, तो डिस्टेंस जो बच जा रहा है कि भैया इतना बैक फोकस करने की जगह पे वहाँ पे अडाप्टर डाल दो, बम बम खुश रहो। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। वहीं पर आप सोचेंगे कि यार मैं फूजी में सोनी का ई माउंट लगा सकता हूँ, नहीं होगा ऐसा। ऐसा क्यों? क्योंकि ई माउंट मिररलेस के लिए बनाया, उसमें फ्लैंज डिस्टेंस है ही नहीं जहाँ पे आप अडाप्टर लगा सको। इसलिए D S L R mirrorless में जाएगा, बम बम, मिररलेस डी एस एल आर में नहीं आएगा। ये बात समझना बेहद ज़रूरी है।
तो यही है समस्या। तो अभी जितने लोग मिररलेस खरीदते हैं, जैसे मान लीजिए नया camera खरीदते हैं, सोनी का लेते हैं, कैनन का लेते हैं या नाइकॉन का लेते हैं, उनके पास ये फायदा होगा कि उनको दोनों माउंट मिल जाएगा। वो मिररलेस का सीधे सीधे लगा सकते हैं, डीएसएलआर का भी अडाप्टर के साथ लगा सकते हैं बिना दिक्कत के, क्योंकि उनका फिजिकल जगह है। और इसी कारण से अभी सब लोगों को मिररलेस ही लेना चाहिए, क्योंकि लेंस के ऑप्शंस मिलेंगे आपको। तो ये प्रॉब्लम आपको एकदम समझना ज़रूरी है। अब बात करते हैं तो आप और हम कर क्या सकते हैं, समस्या तो है तो इसे सुलझाया कैसे जा सकता है। आप ये समझिए, सोनी का ई माउंट जो है, सोनी आठ साल पहले, आठ मतलब नौ हो गया है अब, कहिए इसे बनाया था, मार्केट में उतारा था। सोनी इससे पहले भी ए माउंट बनाया था, वो उतना बम बम नहीं चला। तो ई माउंट जब बनाया गया था तो बात था कि सोनी का कोई खरीदता नहीं था कि भैया लेंस ही नहीं है। तो उस टाइम जोक बनता था, मतलब अगर आप पुराने टाइम का वीडियो देखेंगे, उस टाइम दो हज़ार ग्यारह बारह के आसपास का वीडियोस देखेंगे, उसमें सब लोग का जोक बन रहा था कि सोनी camera body बनाएगा और लोग कैनन का लेंस लेंगे, क्योंकि सोनी बहुत पहले से ही बहुत अच्छे अच्छे वीडियो फीचर्स दे रहा है, बहुत अच्छे अच्छे। तो हिसाब ये था कि उस टाइम जोक यही चलता था। लेकिन सोनी को ये था कि भैया मुझे मार्केट कैप्चर करना है, तो करे क्या, उन्होंने अपना Lens mount का लॉजिक खोल दिया कि हम ऐसे ऑटो फोकस करते हैं, ये मेरा सिग्नल कमांड का बैक एंड फोर्थ होता है। तो ऑटो फोकस उन्होंने खोल दिया। अब उसका ये फायदा हुआ कि धड़धड़ा के सिग्मा और टैमरॉन लेंस अपना समझ के बनाने लगे, अपना समझ के मार्केट में उतार रहे। अभी ऐसा टाइम है कि अगर आपको मिररलेस लेना है, नेटिव लेंस के बारे में बात कर रहा हूँ, यानी कि टेढ़म नहीं लगाना है, एपर्चर ऊपर का झंझट नहीं लेना है, आपको वायरिंग वायरिंग का झंझट नहीं, आपको अडाप्टर का नहीं सोचना है, नेटिव उठाए लगाए काम किए, तो सोनी से ज़्यादा कहीं ऑप्शन आपके पास नहीं है, क्योंकि सोनी पहले बात आठ साल का एक्सपीरियंस है, दूसरा उन्होंने अपना Lens mount खोल दिया है। तो अभी बोलते हैं कि अच्छा Lens mount अगर सोनी खोला है तो कैनन और नाइकॉन में सिग्मा होगा कैसा है, नहीं आता है, नेटिव नहीं आता है। वो लोग रिवर्स इंजीनियर करते हैं। जैसे कि मान लीजिए अभी मेरा सिग्मा का लेंस लगा हुआ है कैनन पे, ये कैसे काम कर रहा है, सिग्मा ने क्रैक किया कि मतलब कैनन कैसे करता है, इसीलिए कुछ साल आपको वेट करना पड़ेगा। तो बहुत अच्छा चांस है कि अभी इंजीनियर बैठे होंगे लैब में जो काम कर रहे होंगे कि कैनन को क्रैक करो और नाइकॉन को क्रैक करो, ताकि ये सब के लिए अपना थर्ड पार्टी लेंस आने लगे, लेकिन उसमें टाइम लगे। और ऑटो फोकस कभी भी रिलायबल नहीं होगा, क्योंकि मतलब बहुत लोगों के साथ दिक्कत हुआ है। सिग्मा का बहुत बम बम लेंस आया कैनन के लिए, लेकिन लगाने के बाद लोग यार ऑटो फोकस बार बार रैंडमली ड्रॉप कर जा रहा है, क्योंकि समझ रहे हो वो क्रैक करके बात करने की कोशिश कर रहा है। सोनी पूरा दे दिया, लेकिन सोनी ने एक काम किया कि भैया आपको हम ऑटो फोकस दे देंगे, लेकिन हम आपको ये नहीं देंगे, इमेज स्टेबलाइजेशन का डेटा नहीं देंगे, इसीलिए आपको सोनी का ई माउंट में इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं मिलने वाला थर्ड पार्ट में, वो फर्स्ट पार्टी फीचर उन्होंने अपने लिए रिजर्व रखा हुआ है। तो ये हो गया सोनी। इसी कारण से आपको सोनी के सस्ते लेंस, मतलब जैसे मतलब seventy to two hundred at least आपको सत्तर, सत्तर से नब्बे में मिलने लगा है, वो आपको किसी और में मिररलेस में फुल फ्रेम में नहीं मिलेगा। दूसरा, कैनन आर माउंट के पास सबसे बड़ा बेनिफिट होता है, कैनन का ई एफ मार्केट शेयर बहुत ज़्यादा है, 45% अकेले बैठा हुआ है, बहुत बड़ा मार्केट है, यानी बम बम लेंस उसके बिके हैं। तो इससे ये फ़ायदा होता है कि आर माउंट में आप आराम से ई एफ लगा सकते हैं और वो नेटिव टू नेटिव स्टॉकिंग हो रहा है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आप एकदम दिल खुश करके अपना इस्तेमाल कर सकते हैं फुल फ्रेम। तो मान लीजिए आपके पास कैनन का पुराना लेंस है, आर एफ खरीद लेते हैं, अडाप्टर लगाइए, कैनन का खुद का फर्स्ट पार्टी, कोई टेंशन नहीं है, बम बम काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं कि छोटे सेंसर के बारे में। अभी तो हमने सिर्फ full frame to full frame बात कर रहे हैं, और ये आप नाइकॉन के साथ भी कर सकते हैं। नाइकॉन के लेंसेज नाइकॉन के मिररलेस में आराम से लगेंगे, क्यों? क्योंकि फ्लैंज डिस्टेंस है, वहाँ पे अडाप्टर पोता जा सकता है।
अब बात करते हैं, ठीक है मेरे पास फुल फ्रेम लेंस है कैनन का और मैं ब्लैक मैजिक खरीदना चाहता हूँ या मैं फूजी खरीदना चाहता हूँ, तब आप क्या करें? अगर आप उसे सीधे पोत देते हैं, मतलब अडाप्टर लगा के, आप वेस्ट कर रहे हो लेंस का कैपेसिटी, क्योंकि ऑब्वियसली वो इतना बड़ा में प्रोजेक्ट कर रहा है, आप उसे बीच से काट के निकाल दे रहे हो, इतना एरिया का लाइट बर्बाद हो गया, डार्क आने लगेगा इमेज। तो इसी कारण से स्पीड बूस्टर का इजाद किया गया। स्पीड बूस्टर क्या करता है, उतना बड़ा प्रोजेक्शन लेता है, उसे फोकस करता है, फोकस करके आपको स्पीड बूस्टर मिलेंगे जो मतलब समझिए लेंस का बहुत बड़ा एरिया है उसको फोकस करके डाल दे रहा है, और इससे क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाती है। लेकिन ये हमेशा बड़े लेंस को छोटे में कर सकता है, ये बात समझना बेहद ज़रूरी होता है। तो मान लीजिए अगर आप ए पी एस सी लेते हैं तो उसे फूजी में आप नहीं लगा पाएंगे, उसे आप इसमें ब्लैक मैजिक का माइक्रो फोर थर्ड में लगा पाएंगे। और वहीं अगर आप फूजी में ऐसा स्पीड बूस्टर चाहेंगे तो सब लोगों को बोले भैया फुल फ्रेम कर दो, तब जाके इसमें स्पीड बूस्टिंग की जा सकती है। तो ये समझना बेहद ज़रूरी होता है। और सबसे ज़्यादा अडाप्टर आपको शांति से कैनन का ही मिलेगा। नाइकॉन का नाम मिलने का बहुत कारण है, उसमें सबसे बड़ा एक नौटंकी वाला कारण है कि उनका जो एपर्चर का लीवर है, लीवर के लिए मोटर बनाना पड़ता है, मोटर महंगा पड़ता है माइक्रो प्रोसेसर के कंपेयर में, और प्लस उसके लिए पावर ड्रॉ मैनेज करना पड़ेगा, क्योंकि मान लीजिए अगर ज़रूरत से ज़्यादा पावर ड्रॉ मार दिया वो कॉन्टैक्ट पिन से आपका camera का सेंसर उड़ा डालेगा, मतलब सेंसर नहीं उड़ाएगा वो जो उसका चिप है जो कॉन्टैक्ट कर रहा है वो उड़ जाएगा, तो फिर आपका नॉर्मल लेंस भी नहीं काम करेगा। इसी कारण से नाइकॉन का उतना आपको अडाप्टर्स नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं कोई है ही नहीं, बस बहुत कम है, हैरान हो जाएगा। मतलब आपको अमेजोन पे देखिएगा पच्चीस नाइकॉन का ऑप्शन आएगा, डेढ़ सौ कैनन का ऑप्शन आएगा। तो वही समझिए, ये समझना बहुत ज़रूरी है। और कभी भी अगर आप ऑटो फोकस पे भरोसा कर रहे हैं, आपकी रोजी रोटी आ रही है ऑटो फोकस पे, गलती से भी अडाप्टर वडाप्टर वाला काम ना करें। ये सब वीडियो वालों के लिए अच्छा रहता है जहाँ पे वो लोग मैनुअल फोकसिंग करते हैं, लेकिन अगर आपको ऑटो फोकस पे भरोसा करना है, शांति से फर्स्ट पार्टी लीजिए, उसके सिवा कुछ ना लें। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Lens mount के बारे में। उम्मीद करता हूँ एटलीस्ट आपके पास अब इतनी अंडरस्टैंडिंग होगी होगी ताकि आप खुद से समझ पाएँ कि क्या ये लेंस इसमें लगेगा कि नहीं, क्या कैनन का एम माउंट का लेंस कैनन के आर माउंट में लगेगा कि नहीं लगेगा। तो अगर आपको कुछ सीखने को मिला, कुछ समझ में आया है तो लाइक कर दें, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएँ, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कॉमेंट लिखेंगे, मैं हर कमेंट की जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।